करन जौहर कॉंट्रिवर्सीज को अट्रैक्ट करते हैं और हाल ही में अनुपमा चोपरा के चाट शो पर मीटू कैम्पेइन के बारे में चर्चा करते हुए अचानक करन ने कहा कि मुझे चिकनी चमेली गाना बेहत खराब लगा मुझे इस गाने को देखकर अफसोस होता है मैं कभी भी ऐसे आइटम नंबर्स नहीं बनाऊंगा और अपनी फिल्म में भी ऐसे गाने कभी नहीं डालूंगा वेल अब ये तो काफी स्ट्रॉंग स्टेट्मेंट था और हम सोच रहे थे कि आखिर कात्रीना कैव इस पर कैसे रियाक्ट करेंगी पहले तो कैट ने कुछ नहीं कहा मगर जब वो अनुपमा चोपरा के चार्चो पर गई तो उन्होंने केजों को ताना मारते हुए कहा कि करन को अपनी आँखे बदल देनी चाहिए अपनी स्टान को सबके सामने रखते हुए कैट ने कहा मुझे नहीं पता करन ने ऐसा क्यूं कहा मगर मेरी राय उनसे अलग है आइटम सॉंग करना न करना एक आक्रिस का खुद का डिसिजन होना चाहिए मरोना और बियॉंसे जैसे स्टान्स भी स्विम सूट में परफॉर्म करते हैं उन्हें ऐसे करने में कोई चिजक नहीं होती ये सब अक्रिस के मन में होता है कि वो गाना परफॉर्म करते वक्त कैसा फील करती है मुझे चिकनी चमेली पर डांस करते वे बिल्कुल अजीब नहीं लगा मुझे ये गाना बेहत पसंद है और मुझे इस पर नाचना भी अच्छा लगता है कुछ गानी होते हैं जिन पर मैं कभी डांस नहीं करती मगर चिकनी चमेली उनमें से नहीं है वेल्ट अब सल्मान खान की टाइगरिस कट्रीना कैफ ने इस तरह करन जोहर को खरी खोटी सुनाए और अब ना जाने वो इस बात को यहीं खतम कर देंगे या फिर कैट को देंगे कराला जवाब आपको क्या लगता है हमें जरूर बताएं झाल